हरिओम नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube channel में स्वागत करता हूं। और आज की वीडियो में बताएंगे निर्गुंडी के बारे में। यह जो देख रहे नीली पुष्प वाली निर्गुंडी है और एक होता है सफ़ेद फूल वाली निर्गुंडी, और एक होता है काली पुष्प वाली निर्गुंडी, लेकिन अधिकतर नीली पुष्प वाली ही मिलती है। तो मैं आज इनका औषधि प्रयोग बताऊंगा। इस निर्गुंडी को छत्तीसगढ़ी में निगुड डारा के नाम से जानते हैं। प्राय पूरा भारतवर्ष के साथ साथ पूरा भारत के बाहर दूसरे देशों पर भी यह आसानी के साथ मिलता है। मैं इसके कुछ गोपनीय रहस्यमय प्रयोग बता रहा हूँ, आप इसको ध्यान से सुनिएगा। यह परीक्षित प्रयोग है, वो हम आप लोगों को बताता हूँ। निर्गुंडी के एक लीटर रस को निकाल लीजिए और रस निकाल करके हल्की आंच में तब तक पकाएं जब तक कि वह गुड़ जैसा गाढ़ा ना बन जाए। गाढ़ा बनने के बाद में इसको द जैसे कि दमा, खांसी, क्षय रोग की बीमारी है, शरीर में उल्टी है, विरेचन आदि पंचकर्म शुद्ध करा ले। तत्पश्चात इस औषधि का इसको आप सात दिन तक के तीन सात दिन तक के रेगुलर आप सेवन कीजिए। हो सके तो आप तीन लगभग नब्बे दिन तक इसका सेवन करते हैं तो वृद्धावस्था दूर होकर दीर्घायु प्राप्त होती है। इसके पथ्य में केवल दूध पीना ही चाहिए जब इस औषधि को आप प्रयोग कर रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा। और इसकी जड़ को निकाल करके धो करके उसका जो छिलका होता है जड़ का ऊपर का, उसको निकाल करके बारीक चूर्ण बना के शहद में डाल दीजिए। और इसको डाल करके एक महीने के लिए आप तीस दिन के लिए इसको अन्न की जो धान होती है उसमें दबा कर रखें, शीशी में भर करके। और उसके बाद सुबह शाम एक चम्मच पिए, ब्रह्मचर्य का पालन करें। तो युवा अवस्था में भी जो बुढ़ापा जो हो गया है तो अस्सी साल का बूढ़ा भी कम से कम तीस साल का जवान जैसा हो जाता है और इसमें यौवन शक्ति से भरपूर, काम शक्ति से भरपूर होता है। यह कई बार का परीक्षित गोपनीय प्रयोग है, मैं जो बताया अवलेह भी इनका, तो आप इसका प्रयोग करके लाभ ले सकते हो। और किसी भी प्रकार से आपको प्रजनन अंग की जो गड़बड़ी हो गई हो उसके लिए भी यह काम शक्तिवर्धक के लिए मैं कुछ औषधियाँ बताता हूँ। इसका प्रयोग निर्गुंडी चालीस ग्राम लेना है, सौंठ लेना है चालीस ग्राम, इसको सा, साथ में पीस करके इसको आठ खुराक बना लीजिए। आठ पुड़िया बना करके सुबह सुबह इसको रोज़ दूध के साथ खाने से कैसा भी कमज़ोर आदमी जिसका लिंग में उत्तेजना नहीं हो रहा हो, इसको खाने मात्र से लिंग में उत्तेजना होता है, नपुंसकता को मिटाता है। और इसकी जड़ को निकाल लीजिए, एकदम जड़ को निकालना है, गोपनीय प्रयोग बता रहा हूँ। और निकाल करके पत्थर पर इसको पानी डालकर हल्का घिसना चाहिए। और जिसका लिंग में उत्तेजना नहीं होता, नपुंसकता हो गया हो, काम शक्ति का अभाव हो गया हो, वह इसका हर रोज़ मालिश करने से शिथिलता दूर होती है। और हमारे भाइयों को अगर सुजाक रोग हो गया हो तो निर्गुंडी का पत्ते का काढ़ा बहुत काढ़ा का प्रयोग करना चाहिए।
और इसको क्वाथ को दिन में तीन बार पिलाने से जो मूत्र बंद हो गया है उस मूत्र को तुरंत खोल देता है। और मास और इसकी बीज को सुबह शाम खाने से मासिक विकार जो हमारी माता बहनों को हो गई है उसमें अत्यंत यह वनस्पति लाभकारी है। इसकी निर्गुंडी का चूर्ण या पत्ता का क्वाथ मंद अग्नि में पका करके दिन में तीन बार देने से कैसा भी साइटिका हो गया हो, गृध्रसी हो गई हो, कमर में दर्द हो रहा हो तो निर्गुंडी का जड़ का चूर्ण तिल के तेल के साथ इसका सेवन करने से संधिवात, गठियावात, कमर में दर्द, कंपनवात आदि पर यह रामबाण परीक्षित प्रयोग है। इसका प्रयोग करके लाभ ले सकते हो। हरि।